आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। High court ने, राजस्थान High court ने आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। इन्होंने एक ऐसा डिसीजन पास किया है जिसके बाद आप लड्डू बांट सकते हो। सर ऐसा क्या डिसीजन दे दिया इन्होंने, क्या हो गया? आईटीसी को लेकर एक बड़ा डिसीजन है। तो इस केस को अगर आप पूरा समझना चाहते हो तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अब ये रिसेंट में judgement आई है 26 अप्रैल 2023 को। मैटर क्या था, जरा मैटर समझिएगा कि भाई 2 फरवरी 2022 को, ठीक है ना, यहाँ पर डेट है पिछले साल की, 2 फरवरी 2022 को एक व्यक्ति है, एक फर्म है, उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है। हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि उसका लेट सपोज 2 फरवरी 2022 को रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया। यहाँ पर जो बात है रजिस्ट्रेशन कैंसिल के साथ साथ आईटीसी लेने की है, तो आईटीसी लेने के लिए इस judgement का आप कैसे यूज करेंगे वो बताऊंगा। तो मान लो कि रजिस्ट्रेशन 2 फरवरी 2022 को कैंसिल हुआ। ये रजिस्ट्रेशन कैंसिल क्यों हुआ कि हो सकता है व्यक्ति ने पिछली रिटर्न फाइल नहीं करी थी, तो यहाँ पर रिटर्न कौन सी आ गई, फाइनेंशियल ईयर 21-22 की रिटर्न आ गई। 21-22 की रिटर्न फाइल नहीं करी, रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया। और जब ये रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया, व्यक्ति गया रिवोकेशन कराने के लिए, उसका रिवोकेशन हुआ नहीं, वो भी रिजेक्ट हो गया। व्यक्ति फिर गया अपील में, अपील भी रिजेक्ट हो गई। अब ऐसा करते करते व्यक्ति चला गया High court, क्योंकि भाई बिजनेस तो करना ही था, उसने High court का दरवाजा खटखटाया। अब ये जो पीरियड था, यहां पर भी बिजनेस चल रहा है, और ये जो फाइनेंशियल ईयर 21-22 का पीरियड है, यहां पर भी वो रिटर्न फाइल नहीं करी है, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुका है। अब मुद्दा ये आया कि जब ये High court में बात चल रही थी, ठीक है, 31 मार्च की डेट भी पास हो गई। सर 31 मार्च को क्या हुआ था? 31 मार्च को नोटिफिकेशन आई थी, एमनेस्टी स्कीम आई थी कि अगर किसी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है, ठीक है ना, तो चाहे मैटर अपील में है, चाहे वो हार गया है, तो आप उसका रजिस्ट्रेशन रिवोक करके उसे दोबारा बिजनेस करने की अनुमति दे दो। तो अब सर दिक्कत क्या है, बंदा रजिस्ट्रेशन रिवोक करा ले और अपना बिजनेस कर ले। भाई दिक्कत ये है आईटीसी का क्या होगा भाई साहब, इस पीरियड के आईटीसी का क्या होगा और जो पिछले वाला पीरियड है इस आईटीसी का क्या होगा। सर इस आईटीसी की अगर हम बात करें, अगर हम आईटीसी की बात करें फाइनेंशियल ईयर 22-23 की, तो साहब ये वाला आईटीसी व्यक्ति कैसे क्लेम करे, क्योंकि इस पीरियड में तो वो अनरजिस्टर्ड व्यक्ति था, डी रजिस्टर्ड व्यक्ति था, और सेक्शन 16 कहता है कि भाई आईटीसी तुम्हें तभी मिलेगा जब तुम रजिस्टर्ड पर्सन हो। और अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर 21-22 के आईटीसी की, तो भाई साहब 16/4 की टाइम लिमिट निकल गई।
तो अब आप कह रहे हो कि अगर तुम्हारे रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गए हैं तो आप लेट फीस जमा करो, लेट फीस जमा करके, ठीक है ना, हमारे को लाइबिलिटी पे कर दो और अपना रजिस्ट्रेशन रिवोक करा लो। तो भाई आईटीसी क्यों नहीं दोगे? सब आईटीसी तो नहीं देंगे, इस पीरियड का इसलिए नहीं देंगे क्योंकि तुम अनरजिस्टर्ड हो, पिछले पीरियड का इसलिए नहीं देंगे क्योंकि सोलह चार की टाइम लिमिट गई। तो यहाँ पर राजस्थान High court क्या कहता है? राजस्थान High court यहाँ पर अपने लास्ट पैराग्राफ में कहता है कि भाई जो पिटिशनर फर्म है shall be entitled to lodge his ITC claim, कि भाई जो ये पिटिशनर फर्म है जिसका आप रजिस्ट्रेशन रिवोक कर रहे हो वो आईटीसी क्लेम कर सकता है input tax credit in respect of period from the cancellation of registration till the registration is restored. ये वाली बात किसने बोली? राजस्थान High court ने। अब मजे की बात यह है कि राजस्थान High court ने ये बात तो बोल दी, लॉ में तो ऐसा लिखा नहीं है, लॉ में लिखा हुआ है सोलह चार। तो अगर हम अब लॉजिकल जाएं कि भाई जब हमने अपना रजिस्ट्रेशन रिवोक करा लिया, आपको लेट फीस दे दी, आपको टैक्स दे रहे हैं, तो आईटीसी दोगे या नहीं दोगे? क्योंकि इस पीरियड में तो आईटीसी हमें मिल ही नहीं सकता था क्योंकि हमारा डिस्प्यूट ही चल रहा था, हम अपील में ही थे, हम रिटर्न कैसे फाइल करते? और अब हम रिटर्न फाइल करेंगे, लेट फीस देंगे, आपको टैक्स देंगे, तो आईटीसी तो दो। तो राजस्थान High court भी यही कह रहा है कि भाई जब आप सामने वाले व्यक्ति से लेट फीस ले रहे हो, आप उससे टैक्स ले रहे हो, तो उसे आईटीसी क्यों नहीं देते? अगर ये वाला डिसीजन फेवर में आ जाता और डिपार्टमेंट इसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं जाता है, तो अब ये मुद्दा हो सकता है कि भाई सोलह चार के केस में हमें आईटीसी मिल जाए। और ये भी मुद्दा हो सकता है कि भाई ये जो डी रजिस्टर्ड वाला पीरियड है उस वाले केस में तुम ये कहते हो सेल तो कर लो, ठीक है ना, पर तुम रजिस्टर्ड नहीं हो, सेल कर लो, ठीक है ना, बाद में रिवाइज इनवॉइस दे देना। लेकिन उस पीरियड में जब बंदा सेल करेगा तो परचेज भी तो करेगा, तो उस परचेज पे तुम आईटीसी दोगे ही नहीं, क्योंकि उस परचेज में तुम हो अनरजिस्टर्ड और जिस व्यक्ति से तुम खरीद रहे होंगे वो भी उस सप्लाई को बी टू सी में डाल रहा होगा। समझ में आई मेरी बात? तो अगर अब आप रजिस्ट्रेशन जब आपका रिवोक हो जाएगा तो तुम अपने सप्लायर को बोलोगे भाई बी टू सी में मत डाल, अब इसे अमेंड करके बी टू बी में डाल दे क्योंकि मेरा रजिस्ट्रेशन रिवोक हो गया। और रिवोक कैसे हुआ होगा? जिस दिन कैंसिल हुआ होगा उसी दिन से रिवोक हुआ होगा। अब उस दिन से मैं रजिस्टर्ड हो गया हूं, और जब मैं उसी दिन से रजिस्टर्ड हो गया तो मुझे पिछली परचेजेज का आईटीसी मिलना चाहिए। तो यहां पर ये एक welcome decision है, ठीक है ना, राजस्थान High court का। अगर आपको इसकी कॉपी चाहिए तो जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है KJ CLASSES अपडेट के नाम से, आप उस टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाना, मैं वहां पर आपको शेयर कर दूंगा। सर आने वाले प्रोग्राम क्या है? अभी इनकम टैक्स का सीजन चल रहा है तो ITR 4 के ऊपर एक पूरा वेबिनार रखा है इस संडे को 11 से 1 बजे तक, वो जरूर ज्वाइन कर लेना। इसके अलावा ठीक है ना, इस सैटरडे को ठीक है ना। इनकम टैक्स डिडक्शन के ऊपर हमारा पूरा चैप्टर है, उसे ज्वाइन कर लेना। फुल कोर्स लेना चाहते हो इनकम टैक्स का वो ले लो। और GST में इस बार के संडे में हम आपको पढ़ाएंगे आईटीसी का चैप्टर। फुल कोर्स लेना है तो फुल कोर्स ले लो, नहीं तो एक क्लास भी ले सकते हो। अगर डिडक्शन का लेना है तो डिडक्शन। और हाँ, अब ये जैसे High court की judgement आई, अब आप अपने, ठीक है ना, जो भी क्लाइंट्स है उन्हें इसके बारे में अवेयर कर सकते हो। कैसे अवेयर कर सकते हो? हम इसका ना एक फ्लायर बनाने की सोच रहे हैं, इसका एक फ्लायर बनाकर आपको दे देंगे पूरा इसका एनालाइज करके, ठीक है ना। और क्या होगा, नीचे आपका नाम और आपकी फ़ोटो, आपका डिटेल डाल देंगे, तो आपका क्लाइंट ये समझेगा, आपके जो जानकार है वो समझेंगे यार व्यक्ति को नॉलेज है, हर चीज़ों की अपडेट्स देता है। और अगर उसे कुछ पूछना होगा तो आपका नंबर है, वो आपको कॉल कर लेगा, आप उसके पैसे भी ले सकते हो। तो अगर ये वाली सर्विस चाहिए ना, इसे फ्लायर सर्विस बोला जाता है, तो अगर ये वाली सर्विस भी आपको चाहिए तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। इसमें आपका ये बढ़िया से टिकट बना के भेज देंगे और फिर आपको अपडेट्स देते रहेंगे। ड्यू डेट्स की हो गई, फेस्टिवल की हो गई, ये सारी एक प्रोफेशनल तरीके से देते रहेंगे, ठीक है। ये सर्विस हमने शुरू कर दी है। सर शुरू तो पहले भी करी, पहले किसी के साथ हमने पार्टनरशिप में करी थी, ठीक है ना। इस बार हमारा उनसे कोई लिंक नहीं है, ठीक है। तो अगर आप कोई पेमेंट कर रहे हो तो भाई इस नंबर पे बात करके ही पेमेंट करें, किसी और नंबर पे पेमेंट ना करें, ठीक है ना। उसकी हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, ठीक है। अब हमारा ये KJ CLASSES के अंदर है तो इसी नंबर पे पेमेंट करें। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। इस High court की judgement के लिए आपका क्या कहना है ये ज़रूर बताना, ठीक है। और अगर आप वेबिनार की एनुअल मेंबरशिप लेना चाहते हो वो भी ले सकते हो। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.